बिहार शिक्षक नियोजन प्रक्रिया। शिक्षा मंत्री के बार बार बयान बदलने और डेट यानी शेड्यूल काउंसलिंग का निकालने के बावजूद भी पंचायत चुनाव का बहाना लेकर उसे रद्द करना, ये कहाँ का नीति है? आखिरकार शिक्षा मंत्री मान ही गए। उन्होंने कहा कि पंचायत चुनाव जैसे ही समाप्त होती है, आप सभी को चौरानवे हज़ार और प्लस तीस हज़ार जो माध्यमिक उच्चतर माध्यमिक है, उन सबों को काउंसलिंग करा के और शिक्षा विभाग द्वारा लेटर जारी किया जाएगा और एक साथ सबको नियुक्ति कार्यक्रम का रास्ता खुला। यानी अब जारी होगा नया शेड्यूल और उस शेड्यूल से काउंसलिंग कराने के बाद चाहे वह प्राथमिक हो, माध्यमिक हो, उच्चतर माध्यमिक हो, सबको नियुक्ति पत्र एक साथ दिए जाएँगे। क्योंकि अगर हम बारी बारी से काउंसलिंग कराकर और उसको नियुक्ति पत्र देंगे तो उसमें वरीयता का और वरीयता क्रम में अंतर आ जाएगा, जो कि फिर कोर्ट का दरवाज़ा खुलेगा। तो इससे बेहतर है कि एक साथ सभी को हम नियुक्ति पत्र देंगे ताकि किसी भी तरह का वरीयता में कमी ना आ जाए, समानता बनी रहे और अब आप लोग किसी भी बहकावे में ना आए, क्योंकि पंचायत चुनाव के बाद ही कुछ होने वाला है। तो जो सेकेंड चरण का हुआ है काउंसलिंग, थर्ड चरण का भी काउंसलिंग होगा और माध्यमिक उच्चतर माध्यमिक का भी हो जाएगा। और उसके बाद आप लोग धैर्य रखें और तमाम लोगों को नियुक्ति पत्र दिए जाएँगे। तो लोग जो आंदोलन या बहकावे में आ रहे हैं, ये सब अच्छी बात नहीं है। धैर्य रखें, ठीक है, और सबको एक साथ नियुक्ति पत्र देंगे, शिक्षा मंत्री का बयान।